हेलो गाइज कैसे हो आप से अब विलकम बैक तो माई चैनल तो अभी मैं हूँ अपने माई के में और आस उबसे मेरा कोई ब्लॉग स्टार्ट नहीं हो पाया और अभी शाम का टाइम हो रहा है हम लोग मार्केट गये थे बहुत सारी चीजें खरीद के लाएं और इतनी ठंड है बहुत ही ज़्यादा ठंड है हमारे हां तो अभी कहीं जाने आने का मन भी नहीं कर रहा है फिर थोड़ा बहुत स्वापिंग होगे बाकि कल वाला ब्लॉग आप लोग इंज्वाए कि नहीं जुरूर बताईएगा मेक अप वाला कैसा लगा आपको और फिलाल यहां पे पती दे हुए है लेटे हुए है ठीक है ग्लास लेके और मम्मी और मेरी सिष्टर बना रही है लोग गुलगपा यह देखें मेरे आँक के निचे कितना कॉला हुआ हुआ है पदा है क्यूं काला हुआ है एक रीजोन और है मैं कल मेक अप की थी ना तो काजल हुआ था अच् लग रहा है तो अभी बन रहा है गुलगपा झाल्गपा और हम लोग करने वाले हैं गुल-पाटी मतलब गुलगपा खाने वाले हैं बाहर तो ठंड मे पूरा मच़ा नहीं आ रहा यह तक रह गवोचegen नहीं और दीक कब जाती हूं और थे पो झाटी आटीश यह में जंडा फैरेगा बट मैं जाओंगी नहीं कम चांसे की 26 जनवरी को मैं जाओंगी और कहीं नहीं जाना है मुझे आज हम लोग सायद देखते हैं से सुराल जाएंगे नहीं जाएंगे कनफॉर्म नहीं है अभी बागी आप मेरे ब्लॉग में बने रहो एंड ब्लॉग को इंज तो अभी पती देख चले गया है रिश्टूरेंट और रात के बच गये हैं शाड़ी मतलब आप समझ सकते हो भी ठंड के मौसम में रात तो ही जाती है साथ बचे शे बचे ही अजीब सा पुरा अंधेरा हो जाता है हमारे हां और मम्मी भी बना रही है गाजर का हलवा है ना शिवानी बना रही है ना माईके में इस चीज का तो फैदा है भाई सूख है अराम से सब्साइस करता है बाई में बेटे रहा हो बैट पिया प ceux कुछ भी बोहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है बस कंबल में भूसे रहा हography आ काम करो मैं चाइंप संब्सक्राइबort तो मैं चार रही हूं तो आसा टेस्ट करूंगे फिलाला भी बन रहा है तो भी टाइम है और यह देखो आराम से मैं बैठी हूं क्योंकि मैं मार्केट चली गई थी वहां से आने के बाद मेरी हालत खर्याब हो गए थी अथर्व के लिए बॉक्स मेरे लिए कॉपी बोक्स पेन वगार सब पुछ लाना था और थर्व कुछ खाने के लिए मंगा था तो भी मैं लाई और उसका जीन्स लाना था था अधर के लिए जीन्स लाई मैं और इनर वगार लाई वैसे तो मतलब ठीक यह ठांड़ खतम होने वाला है बड़ फ मैं अप्लोग शे मिलती हूं मेरा में दे मेरा में दे मेरा में दे इस बच्चे का दो दिन के पाद ऑनंगे जैसा के आपनी बहाद से एक हैस की वाल किया कैसा कॉफर printing कआ प्रिंटिंग कोब कि कॉट्री स्टूमाइज प्रद कर राए कि मंना नहीं रही वोड़ रही कि पै पैसा मान रही है कि का पांचे तीन के बाद एकजाम है ट्वेल्थ का फाइनल एकजाम है और ये मेरे से भी बोल रहा है मेरे लिए कस्टमाइज ब्रोडक्ट मंगा दो अपना फोन को नियों तो मेरे भी मंगा दो तो मैं सोच रही हम भी मैसेज करूंग नहीं क्योंकि मुझे पता है इसका कोबर मंगाओंगी तो मुझे पेमेंट करना पड़ेगा तो है कम चांस है कि मगाओंगी लेकिन को सिस्क्रति मुझारे मैंसेज करने इसका आपने ही बैके पाइसा दे पड़ी मॉम्मी पाइसा ना दी हां काहें पूछो तॉम का मैत है निगी मॉइद के कोबर म मुबाइल के तो इसका कोबर कैंसिल नहीं आएगा कोई भी नहीं है हाँ बुला रहा है थार आओ इधर तो अपनी एक फ्रेंट ढूंड लेता है यहां पे और उसी के साथ खेलते रहता है एक पीई है बगल की लड़की उसी के साथ कंटिन्यू खेलता है तो बीन पापा है जो भी ठोल चलाएं तो बुरख़ रहे हैं बाबु को बूला क्योंकि नानु का और पोता का चलते रहता है पापा बेटू के सथा बहुत जादा की तुम कहाँ चलें यह दूदा है देगो यह इसकी फ्रेंड है और यह चोटी मुची तो को तुमको रहने हैं बता हाथ यह चाची लगोंगे मैं इसकी आउर ऐसी अंटी अधिर अथी यह यह इप्हें दूसरा वाला दूसरा कैप पहन लो के जैलो केले चलो यहां पर फाइनली बन रहा है दूद्ध गाजर का हल्वा कि पीवानी एक साड़ी का ओपनिंग करवा दो बोलूं की निया पस इस कैमरा ओपन दखना देखिए गाइस यह मेरी चुड़ाल बैन है बोल रही है ना कि रोख जाओना फागल हो क्या तुझे मैं दीन पर इसका आकर पीछे घूंगती रहती हू लोग मेरा वीडियो बना दो ओपनिंग वीडियो बनाना है दीस दैट पागल हो क्या दीन बर मेरे यह कर रही हो कर रही हो मत बनाओ यह देखो यह वाली शाड़ी है उसका ओपनिंग करना है अभी भगवान इतनी ठंड मैं मुझे दोडा रही है मैं सोच रही हूँ एक बुझ जाओंगे राम से मैं दिखाती हूं आपको यह देखो मैं अतौर्फ के लिए जीन्स खरीत के लाई बहुत ही अच्छा लगा पती देव को बहुत पसंद आया है बोले अच्छा लगा और एक इनर खरीत के लाई तो पहना है और भी बहुत सारी चीजे लाई तो मैं आपको दिखाऊंगी लेकिन थोड़ टाइम के बाद दिखाऊंगे क्योंकि अंदर रखा हुआ है ममी डाल दिये बक्सा में उसको क्योंकि यहां पर चूहों की प्रॉबलम भाई चूहा बहुत ही ज्यादा कपड़ा कुतरता है और आप बिलीब नहीं करोंगे सीवानी को स चूहा बहुत है जाती अपने बच्चों को देखने के लिए और उसी में से निकलने का उसको स्पेस नहीं मिल रहा था सारा इसका ड्रेस कट कर देख दिन फोन करके बोल रही हो मेरे सारा न्यू न्यू इतना बढ़ियां बढ़िया कपड़ा निसमें सारा इसका कपड़ा आइधिक मुझे लग रहा है कि 10-12 कपड़ा इसका चुवा काट गया एक दम बढ़ियां मैं बोले और चुदा चुदा के रखो मेरा कपड़ा काटे गाई चुवा तो इस देखाना बना रही है गाजन का हल्वा चलिए देखते हैं ब्यूटी दी क्या कर रही है यह एक भी नहीं अभी मैं फ्री बैठी थी तो मैं सोची थोड़ा सा अपना पैसा मिला लो कि अभी मैं भाई को भेजी थी पैसा निकलवाने के लिए टीम से निकाल कि लाया है यह मेरे दो महीने की कमाई है YouTube से और इंस्टा से दो महीने की कमाई है मैं सोच दियूं कि अपने ये 2 महीने की कमाई को अपने पती देव को दे-दू Surprise दूं वैसे तो एकाउंट में एक तो पता चल जाए कि मेरे पास कितना पैसा आया कितना है फिर मैं सोच ती हूँ कि नहीं दे दू उनको सर्प्राइज दो तो मेरा होगा है या फिर मैं अपने लिए कुछ ज्वैल्वे बन वालू वैसे न मुझे बहुत ही ज्यादा एक परशंद आया था मैं पिछली वीडियो में दिखाई भी थी एक जो चैन होता है न उसी में पैंडन तो मुझे बहुत प जल्ट भी यह से केंडी रोलाओं तो अभी पर नहीं बता है तो अभी मैं चेक करने के लेदी हूं फिर में बात कहती है और रही थी सोनार के दुकान पर सोची कल जाओंगी लेकिन हुआ क्या कि कहीं और से पता चलाए कि सोना का भाव बढ़ गया तो यार मैं सोची कि अभ अपने हस्बंड की help परती हूं और कभी भी पैसों के लिए यह नहीं होता है कि मेरे हस्बंड मेरे से सवाल जबाब करें कि पैसे तुम कहां खर्च कर दी कहां नहीं की कभी भी कोई मेरे से हिसाब किताब नहीं होता है मैं अपना credit card अपना ATM अपना दिश्दार सब कुछ मैं phone यूज करती हूं और भी अपना करते हैं मैं यहां पर कोई प्रमोशन नहीं कर रही हूं और नेशली बता रही हूं जिदनी भी लेडिज है मुझे ना अपने husband के पैसों की जरूरत नहीं पढ़ती है साधी के एक साल बात तक ही पढ़ी थी लेकिन जबसे मैं सोचल मीडिया वाली लाइन में आई हूं वीडियो बना रही हूं उस टाइम से मुझे ना कभी जरूरत नहीं पड़े खास करके यूटूब और इंस्टा और यह वर्क फ्रम होम वाला दीज सब कुछ चालू हुआ तब से अबनी तो मैं ही न अपने तरफ से हमेशा कुछ ना कुछ दें ले के लिए हम लोग पस्ताइम में चब जाते हैं तो हमसा महीं खरीती हूं तो मैं पती से पैसे मांगने नहीं जाती हैं खुद पैसे उसी खरीती हूं तो अभलोगों को भी सजेस्ट करती हूं कि जितनी भी लेडिव घर बैठे मेरी वीडियो देख रही है आप कुद के बच्चों का खर्च चला सकूं तो इसलिए मेरा जिया धक धक कर रहा है तो भाई मैं भी काउंट कर रही थी सारे पैसे को मिला रही थी उसको एक जगह सेफ रख दूं और बाकी जो चेंज है ये मेरे ऑटो बढ़ा का मजा इसानी तो सो लिए भी दो पैसा करने आ ज क्लास जाना है तो आटो बढ़ा बहुत जादा लग जाता है हमारा डेली का मुझे लगता है कि 70-80 रूपया लग जाता है तो महीने का काफी जादा हो जाता है सब कुछ समझ के चलना पड़ता है तो वैसे जब मैं माई के आती हूं न तो आप लोग कभी भी नोटीस करना म मैं इसा मार्केट जाती ही रहती हूं तो हमेसा खड़ता ही होता है चलो कोई बात नहीं बस मैं मेरी वीडियो जिकनी भी लेडिस देख रही है मैं उन लोगों को बस यह पैसे दिखाने का यही मोटीव है यही मतलब है कि आप लोग घर बैठे वर्क फ्रम होम कर सकते हो घर अपना फेस हाइड करके अपना फेस मत दिखाओ आप सोसल मेडिया पर जिसको भी प्रॉब्लम होती है कि नहीं फेस नहीं दिखाएंगे तो मैं इतना सारा आइडी सजेस्ट करती हूं इंस्टाक्राम पर भरमार है बहुत सारी आइडी का देली प्रमोशन करती हूं मैं वर मेरी इंस्टाग्राम को फॉलो कर लो इंस्टाइडी है ब्यूटी चंदन तिवारी एंड वहां से घर बेटे आप भी चॉप करो चलो मैं मिलती हूं थोड़ी दिर के बास चलती हूं पापा को दिखाने और पापा से पुछती हूं कि पापा ये मेरी दो महीने की कमाई है पीर उनका क्यारी एक्षण होता है यार पापा मेरे बहुत अच्छे हैं बहुत खूद हो जाते हैं कि मैं मतलब खुद से खमाती हूं या फिर कुछ भी चलो खुद का कमाई का एक अलगी होता है ना अभी दिखाती हूं आपको तो मॉमी यह मर्दू महीना के कमाई बदा म मैं कैसा लग रहा है मेरा तो मैने के कमाई केसा लग रहा है अब करके नहीं इसको मैं डेती हूं किश्या निकाल के लाओ तो यह क्ता है आपने लिए उसमें से चपल खरिद लेगा लगा घड़ी खरिद लेगा खरीदलेगा खुद से खरीimately पापा को दिखात Kansas City संट पापा, डेखा यह मर दू महीना के कम आई कतना किसना है? यह अई छोड़ता अभ तू काउंट करा कतना कतना है तर देते ने तो पापा भी काउंट करे है मेरा पैसा हुआ इतना पैसा तर तक मम्मी को मैं चीनी मांग रही तुछ जाट आसक है पताए थी अपको हल्वा बुना रिदा में चीनी ये पिंक आछा ज़िए परोग पैसा जाइतने जार है चल्ब फिलाले थ्हर अपना मस्ति कर रहा है खेल रहा है बाहर पापावी तक पैसा ही कांट गधर है वाइस पानली सीवानी मेडम का रिजल टा गया है ताम गडा गया है देखे इसका रिजल टाया दिखा रही है गॉंटी कोजा में लोगे तो सीवानी फर्स डिविजन से पास हो गई है बी ए से कंटी एर में हां पर सब लोग है मुपना पर सब्सक्राइब कोजा रहा है तो फर्स डिविजन से पास हो गई है तो यह गंटी बजा रहा है गंटी बजा रहा है इस अभी रात के बजगे हैं 12 और इसी के साथ इंज्वाय करते हैं हां ठीक इसी के साथ यह वाला आज का ब्लॉग में यह पेंट करते हूं मिलती हूं करना ब्लॉग में आपको यह ब्लॉग कैसा रहा कॉमेंट को के जरूर बताइएगा और मिलते हैं नए वीडियो में बाबाई टेक केर